इस क्लास में हम लोग साइंस का चैप्टर नंबर 16 स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें कि हमें Electric Current और इसके केमिकल इफेक्ट्स के बारे में पढ़ना है। चैप्टर काफ़ी ज़्यादा लंबा है, इसीलिए इसको हम लोग दो से तीन पार्ट्स में कंप्लीट कर लेंगे। ये फर्स्ट पार्ट है और अगर आपको इसके सेकंड पार्ट का वीडियो भी चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। जैसा कि आपको पता है कि बोर्ड्स के एग्जाम में चैप्टर के बीच से कहीं से भी क्वेश्चन बनाकर पूछ लिया जाता है और उनको सॉल्व कर पाने के लिए चैप्टर को समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें DAV GURU आपकी मदद कर सकता है। बस आपको इस चैनल के PLAYLIST में जाना है, जहाँ पर अलग अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोज़ मिल जाएंगे। यहाँ से आप अपने क्लास के वीडियोज़ को कभी भी बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिएगा ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आपको सही समय पर मिलता रहे। इससे पहले कि हम लोग चैप्टर को पढ़ना शुरू करें, जल्दी से ब्रेन मैपिंग कर लेते हैं ताकि हमें पता चले कि चैप्टर में आखिर हमें पढ़ना क्या क्या है। सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे, उसके बाद हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे कंडक्शन थ्रू लिक्विड्स के बारे में कि क्या लिक्विड से होकर भी Electric Current फ्लो कर सकते हैं या नहीं। इसके अंदर बहुत सारे सब टॉपिक्स है, जैसे कि cause of conductivity of liquid, उसके बाद इलेक्ट्रोलाइट्स है, conversion of chemical energy into electrical energy, फिर है chemical effect of electric current, उसका एप्लीकेशन, प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या क्या है, उसका नीड्स क्या क्या है, फैराडेज डिस्कवरी के बारे में पढ़ेंगे, फिर हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बारे में पढ़ना है और सबसे अंतिम में हम लोग माइकल फैराडे के लाइफ के बारे में जानेंगे। बहुत से बच्चों को ये चैप्टर हार्ड लगता है, लेकिन इस वीडियो को पूरा देखने के बाद ये चैप्टर आपके लिए सबसे ईजी हो जाएगा। तो चलिए चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। आराम से ईयरफोन लगाकर बैठ जाइए और पूरे चैप्टर को अच्छे से समझिए। हम लोग ऑलरेडी प्रीवियस क्लासेस में पढ़ चुके हैं कि जो मटेरियल्स अपने से होकर इलेक्ट्रिसिटी को पास करने देते हैं उन मटेरियल्स को कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है। अधिकतर मेटल्स जो होते हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, उनसे होकर बिजली पास कर सकती है, जैसे कि सोना हो गया, चांदी हो गया, लोहा हो गया, इन सबसे होकर बिजली पास कर सकती है और ये सभी मेटल्स ही हैं। कुछ ऐसे मटेरियल्स भी होते हैं जो कि अपने से होकर इलेक्ट्रिसिटी को आसानी से पास करने नहीं देते हैं, उन मटेरियल्स को पुअर कंडक्टर्स या इंसुलेटर कहा जाता है, जैसे कि प्लास्टिक, लकड़ी, बैकेलाइट, ये सब कुछ पुअर कंडक्टर्स के एग्जाम्पल है। इन सबसे होकर बिजली आसानी से पास नहीं कर सकती है। यहाँ से इस चैप्टर का मेन टॉपिक स्टार्ट होता है जो कि है कंडक्शन थ्रू लिक्विड्स। अभी तक हम लोग जितने भी कंडक्टर्स के बारे में जानते हैं, जितने भी मटेरियल्स अपने से होकर बिजली को फ्लो करने देते हैं, वो सॉलिड स्टेट में ही होते हैं। जैसे कि कॉपर भी सॉलिड स्टेट में होता है, सिल्वर भी सॉलिड स्टेट में होता है, आयरन भी सॉलिड स्टेट में होता है। ये सब सॉलिड स्टेट में ही हमें दिखाई देते हैं, जिसका इस्तेमाल हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाने के लिए करते हैं। लेकिन लिक्विड्स का क्या? क्या लिक्विड्स भी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकती है? क्या लिक्विड से होकर भी Electric Current आसानी से फ्लो कर सकता है? इन्हीं सब चीज़ों के बारे में इस टॉपिक के अंदर हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। चलिए एक छोटा सा एक्टिविटी करते हैं, जैसा कि हमें एक्टिविटी नंबर वन में बताया गया है।
इस एक्टिविटी के थ्रू हम लोग कुछ जनरल लिक्विड्स को चेक करेंगे कि क्या उनसे होकर बिजली पास कर सकती है या नहीं। इस एक्टिविटी के लिए सबसे पहले हमें एक कंटिन्यूटी टेस्टर बनाना पड़ेगा। कोई बड़ा चीज़ नहीं है, एकदम सिंपल चीज़ है। इसके लिए बस आपको एक वायर चाहिए, एक तार ले लेना है, एक बल्ब ले लेना है और एक बैटरी ले लेना है। बैटरी का एक टर्मिनल आपको बल्ब से कनेक्ट कर देना है, लेकिन दूसरा टर्मिनल आपको बल्ब से कनेक्ट नहीं करना है, इसको खुला छोड़कर रखना है। इस कंटिन्यूटी टेस्टर के दोनों टर्मिनल को आपको एक बीकर में डाल देना है। अब इस बीकर में हम लोग अलग अलग लिक्विड्स को फिल करके देखेंगे कि क्या इससे होकर करंट फ्लो कर पाता है या नहीं। अगर करंट फ्लो कर पाएगा तो यहाँ पर बल्ब जलना शुरू कर जाएगा और हमें पता चल जाएगा कि जो लिक्विड हम लोग इसमें डाले हैं ना, वो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है। और अगर बल्ब नहीं जलेगा तो जो लिक्विड हम लोग डालेंगे ना इसमें, वो इलेक्ट्रिसिटी का बैड कंडक्टर होगा। सबसे पहले बोला गया है कि आप इसमें लाइम जूस डालिए, नींबू पानी का सॉल्यूशन डालिए। जब आप इसमें नींबू पानी का सॉल्यूशन डालेंगे और इस दोनों टर्मिनल को दो से तीन सेंटीमीटर की दूरी पर रखेंगे तो ये बल्ब जलना शुरू कर देगा। इस बल्ब के ग्लो करने का मतलब हुआ कि लाइम जूस अपने से होकर बिजली को पास करने देती है, इसीलिए लाइम जूस को हम लोग गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बोल सकते हैं। अब आपको इसमें से लाइम जूस निकाल लेना है और इसमें डिस्टिल्ड वाटर रख देना है। डिस्टिल्ड वाटर ऐसे पानी को कहते हैं जिसमें थोड़ा भी अमाउंट में मिनरल प्रेजेंट ना हो। ये आपको मेडिकल में मिल जाएगा। जब आप इसमें डिस्टिल्ड वाटर को रखिएगा तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। इससे हमें पता चलता है कि डिस्टिल्ड वाटर से होकर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं कर सकती है। अब आपको सेम एक्टिविटी में अलग अलग लिक्विड्स डालकर देखने हैं कि क्या वो लिक्विड अपने से होकर बिजली को फ्लो होने देता है या नहीं देता है। उसके बाद आपको जो भी पता चले आपको इस वाले टेबल में फिल करना है। सबसे पहले बीकर में हम लोग लाइम जूस डाले थे। लाइम जूस डालने से बल्ब जल गया था, इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि lime juice good conductor of electricity है। उसके बाद आपको बीकर में टैप वाटर यानी कि नल का पानी डालकर चेक करना है कि बल्ब जलता है या नहीं। जब आप टैप वाटर डालेंगे ना तो बल्ब जलने लगेगा। इससे पता चलता है कि tap water good conductor of electricity है। लेकिन वहीं अगर आप उसमें डिस्टिल्ड वाटर डालेंगे ना तो बल्ब नहीं जलेगा। इससे पता चलता है कि distilled water poor conductor of electricity है, इससे होकर बिजली फ्लो नहीं कर सकती है। लेकिन दोनों तो आखिर पानी ही है। टैप वाटर के पास ऐसा क्या है जो कि इससे होकर बिजली फ्लो कर सकती है, और डिस्टिल्ड वाटर के पास ऐसा क्या नहीं है जो कि इससे होकर बिजली फ्लो नहीं कर सकती है। इसके बारे में आगे हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे। उसके बाद आपको बीकर में ऑरेंज जूस डाल के, टोमेटो जूस डाल के, विनेगर डाल के चेक करना है। इन तीनों कंडीशन में बल्ब जलने लगेगा। इससे पता चलता है कि ये तीनों गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हैं। लेकिन जब आप बीकर में वेजिटेबल ऑयल या ग्लिसरीन या हेयर ऑयल डालेंगे ना तो बल्ब नहीं जलेगा। इससे पता चलता है कि ये तीनों पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हैं।
अब हमें पता चल गया कि सॉलिड्स के अलावा कुछ लिक्विड्स भी ऐसे होते हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकते हैं। ऐसे लिक्विड को हम लोग गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। इसके साथ साथ कुछ ऐसे लिक्विड्स भी होते हैं जो कि अपने से होकर इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो नहीं करने देते हैं और उन लिक्विड्स को पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है। वाटर जो कि हमें अलग अलग सोर्सेज से मिलता है, जैसे कि नल से, हैंड पंप से, कुएं से, तालाब से, इसमें कुछ सॉल्ट घुले रहते हैं। इसी वजह से ये water good conductor of electricity होते हैं। इसी वजह से इनसे होकर करंट पास कर सकता है बिकॉज ऑफ सॉल्ट्स। अब आपको पता चल गया होगा कि डिस्टिल्ड वाटर से होकर करंट फ्लो क्यों नहीं कर सकता है, क्योंकि उसमें कोई मिनरल प्रेजेंट नहीं होता है, सॉल्ट भी प्रेजेंट नहीं होता है। हमें कभी भी कोई बिजली का काम भीगे हाथों से नहीं करना चाहिए या भीगे हुए फ्लोर पर खड़े होकर नहीं करना चाहिए, क्योंकि भीगा हुआ हाथ में जो पानी लगा रहेगा और जो भीगा हुआ फ्लोर पर पानी रहेगा उसमें मिनरल्स प्रेजेंट होंगे, डेफिनेटली उसमें मिनरल्स प्रेजेंट होंगे और वो बिजली को कंडक्ट कर पाएगा, जिससे कि हमें बिजली का झटका लग सकता है। अब चलिए इस वाले डू you know को पढ़ लेते हैं। इसमें बताया गया है कि एयर एक पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, मतलब इससे होकर बिजली आसानी से फ्लो नहीं कर सकती है, लेकिन जब बिजली कड़कती है उस समय तो इसी एयर से होकर इलेक्ट्रिक करंट पास करने लगता है। ऐसा एक्चुअली इसीलिए होता है क्योंकि कुछ खास कंडीशंस में अधिकतर मटेरियल्स इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकते हैं, उनसे होकर बिजली पास कर सकती है। इसीलिए हमें हमेशा मटेरियल्स को क्लासीफाई करते वक्त उनको गुड कंडक्टर्स या पुअर कंडक्टर्स कहना चाहिए instead of conductors and insulators, क्योंकि इंसुलेटर नाम का कुछ नहीं होता है। पूरी तरह से बिजली को फ्लो करने ना दे ऐसा कोई मटेरियल दुनिया में नहीं होता है, बहुत कम ऐसे मटेरियल होते हैं। अधिकतर मटेरियल कुछ सर्टेन सर्कमस्टांसेस में अपने से होकर बिजली पास करवा ही देते हैं। यहाँ से एक सब टॉपिक स्टार्ट होता है, टाइटल है इसका cause of conductivity of liquids. आखिर इसका क्या कारण है कि लिक्विड्स में कंडक्टिविटी हमें देखने को मिलता है, लिक्विड्स अपने से होकर बिजली को पास करने देते हैं। इस बात का पता लगाने के लिए हम लोग एक छोटा सा एक्टिविटी करेंगे। हम लोग देखेंगे कि जब एक लिक्विड से होकर इलेक्ट्रिक करंट पास करती है तो एग्जैक्टली होता क्या है। इस एक्टिविटी के लिए आपको एक साफ और सूखा हुआ बीकर लेना है और उसमें डिस्टिल्ड वाटर रख लेना है। तो एक बीकर हम लोग ले लेते हैं, ये हो गया, और इसमें डिस्टिल्ड वाटर भर लिए। हमें पता है कि डिस्टिल्ड वाटर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकती है। अगर हम लोग इसमें कंटिन्यूटी टेस्टर डालेंगे तो यहाँ जो बल्ब लगा रहता है ना वो नहीं जलेगा। अब आपको डिस्टिल्ड वाटर में थोड़ा सा कॉमन सॉल्ट, जिसको सोडियम क्लोराइड भी कहा जाता है, उसको मिला देना है। अब आपको इसमें कंटिन्यूटी टेस्टर डालकर देखना है कि क्या बल्ब जलता है या नहीं। जब आप इसमें कंटिन्यूटी टेस्टर डालेंगे तो यहाँ जो बल्ब लगा रहता है ना वो ग्लो करने लगेगा। इससे हमें पता चलता है कि जब हम लोग कॉमन सॉल्ट को पानी में मिला देते हैं तो पानी गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बन जाता है। उसके बाद आपको सेम एक्टिविटी दो बार और रिपीट करना है। इस बार कॉमन सॉल्ट के जगह पर एक बार आपको डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिला देना है डिस्टिल्ड वाटर में, एक बार कास्टिक सोडा मिला देना है और चेक करना है कि क्या इन दोनों के मिलाने पर भी बल्ब जलता है या नहीं। हम आपको बता देते हैं, जब आप dilute hydrochloric acid distilled water में मिलाइएगा तो भी बल्ब जलने लगेगा और जब आप कास्टिक सोडा इसमें मिलाइएगा तो भी बल्ब जलने लगेगा।
अब चलिए मेन मुद्दे पे आते हैं। सॉल्ट में, एसिड में और कास्टिक सोडा में ऐसा क्या है जो कि वाटर को कंडक्टिव बना देता है? जिस वाटर से बिजली फ्लो नहीं कर पा रही थी, सिर्फ इन तीनों को मिला देने के बाद आखिर ऐसा हुआ क्या जो कि उससे होकर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करने लगती है? चलिए इस बात का रीजन जान लेते हैं। कॉमन सॉल्ट जिसको कि NaCl से डिनोट किया जाता है, ये इसका फॉर्मूला है। इसमें सोडियम और क्लोरीन आयंस पाया जाता है। सोडियम पॉजिटिवली चार्ज होता है और क्लोरीन नेगेटिवली चार्ज होता है। वाटर में घुलने के बाद सोडियम क्लोराइड सोडियम आयन और क्लोरीन आयन में तो टूट ही जाते हैं, साथ ही साथ ये दोनों आयन सेपरेट भी हो जाते हैं, अलग भी हो जाते हैं एक दूसरे से। इस सॉल्यूशन में आयंस के ही मूवमेंट के कारण डिस्टिल्ड वाटर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर बन जाता है। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि लिक्विड्स में इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो का एक ही रीजन है और वो है मूवमेंट ऑफ आयंस। अगर लिक्विड में आयन प्रेजेंट है, positive negative positive negative ion present है और उनका मूवमेंट हो रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि लिक्विड आसानी से इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करवा सकती है। जब किसी सॉल्ट को, एसिड को या बेस को वाटर में घुलाया जाता है तो ये टूट कर बहुत सारे फ्री आयंस बनाते हैं। ये आयंस पॉजिटिवली चार्ज भी हो सकते हैं और नेगेटिवली चार्ज भी हो सकते हैं। इन्हीं मोबाइल आयंस के कारण, इन्हीं मूवेबल आयंस के कारण जो कि आसानी से एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं, लिक्विड्स में इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो पाता है। ये फ्री मोबाइल आयन सॉल्यूशन से होकर Electric Current को फ्लो करने में मदद करते हैं और सॉल्यूशन को कंडक्टिव बना देते हैं। और जो सॉल्यूशन कंडक्टिव बन जाता है ना, जिससे होकर Electric Current फ्लो कर पाता है, उस सॉल्यूशन को हम लोग इलेक्ट्रोलाइट्स कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन यहाँ पर निकल कर आया। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होता है, तो आप सिंपली डिफाइन कर सकते हैं कि जो सॉल्यूशन, जिस सॉल्यूशन से होकर Electric Current फ्लो कर सकता है, जिसमें आयंस मौजूद होते हैं, फ्री मूवेबल आयंस मौजूद होते हैं, उन्हीं सॉल्यूशन को हम लोग इलेक्ट्रोलाइट्स कहते हैं। अब हमें अगले सब टॉपिक में इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में ही डिटेल में पढ़ना है। इलेक्ट्रोलाइट्स को डिफाइन करने के लिए हम लोग बोल सकते हैं a compound that conducts electricity in molten और aqueous state and which simultaneously undergoes decomposition और breaking into ions when an electric current passes through it is an electrolyte. इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे कंपाउंड जो कि पिघलने के बाद या पानी में घुलने के बाद एक्वस सॉल्यूशन बनाने के बाद इलेक्ट्रिसिटी को आसानी से कंडक्ट कर पाते हैं, उनको इलेक्ट्रोलाइट कहा जाता है। इसके साथ साथ जब इलेक्ट्रोलाइट से Electric Current पास करता है तो उसी समय इसका डिकम्पोजिशन भी होता है, मतलब ये फ्री आयंस में भी टूटते हैं। एग्जाम्पल के लिए वाटर में जो NaCl का सॉल्यूशन होता है इसको भी इलेक्ट्रोलाइट कहा जाएगा, क्योंकि इससे होकर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर सकता है और साथ ही साथ जब इससे इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है ना तो NaCl सोडियम आयन जो कि पॉजिटिवली चार्ज आयन होता है और क्लोराइड आयन जो कि नेगेटिवली चार्ज आयन होता है, इसमें ब्रेक हो जाता है। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है एक बार फिर से सुन लीजिए। जितना भी कंपाउंड है, जितना भी सॉल्यूशन है जिससे होकर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर सकती है और साथ ही साथ जब इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करती है तो उसका डिकम्पोजिशन भी होता है, मतलब वो आयंस में भी टूटता है। ऐसे सभी कंपाउंड्स को, ऐसे सभी सॉल्यूशन को हम लोग इलेक्ट्रोलाइट कहेंगे। इलेक्ट्रोलाइट्स दो तरह के हो सकते हैं, इसको हम लोग दो कैटेगरी में क्लासीफाई करते हैं। एक होता है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स और एक होता है वीक इलेक्ट्रोलाइट्स। ये क्लासिफिकेशन इस बेसिस पे होता है कि कितनी मात्रा में इलेक्ट्रोलाइट्स टूटकर आयंस बनाते हैं। अगर बहुत ज़्यादा आयंस बनने लगे किसी इलेक्ट्रोलाइट में तो उस इलेक्ट्रोलाइट को स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कहा जाएगा, और अगर बहुत कम आयंस बनते हैं किसी इलेक्ट्रोलाइट में तो उस इलेक्ट्रोलाइट को वीक इलेक्ट्रोलाइट कहा जाएगा। पहले स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में पढ़ लेते हैं। ऐसे इलेक्ट्रोलाइट्स जो कि पूरी तरह से आयनाइज्ड हो जाते हैं और फ्री मोबाइल आयंस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ऐसे इलेक्ट्रोलाइट्स को ही हम लोग स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। बहुत अधिक संख्या में फ्री मोबाइल आयंस बनने के कारण ऐसे इलेक्ट्रोलाइट में इलेक्ट्रिसिटी आसानी से कंडक्ट हो सकता है। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर दिए गए हैं जो कि आपको याद रखने हैं। पहला है सोडियम क्लोराइड, दूसरा है प्योर सल्फ्यूरिक एसिड और तीसरा है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन। अब चलिए देख लेते हैं कि वीक इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं। ऐसे इलेक्ट्रोलाइट्स जो कि पूरी तरह से आयनाइज नहीं हो पाते हैं, उनका एक ही हिस्सा फ्री मोबाइल आयंस में कन्वर्ट हो पाता है, ऐसे इलेक्ट्रोलाइट को ही हम लोग वीक इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। ऐसे इलेक्ट्रोलाइट्स में बहुत कम संख्या में फ्री मोबाइल आयंस अवेलेबल रहते हैं और उसी के हेल्प से उनमें इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो पाता है। वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं जो कि आपको याद रखने हैं। एक है एसिटिक एसिड, उसके बाद अमोनियम हाइड्रोक्साइड और तीसरा है टैप वाटर। यहाँ पर देखिए कुछ और एग्जाम्पल्स दिया गया है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट और वीक इलेक्ट्रोलाइट्स का। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में क्या क्या है? Sea water, nitric acid, copper sulphate solution, sodium chloride और सल्फ्यूरिक एसिड। और वीक इलेक्ट्रोलाइट में क्या क्या है? Ordinary tap water, oxalic acid, carbonic acid, ammonium hydroxide और साइट्रिक एसिड। इन सबसे होकर इलेक्ट्रिसिटी आसानी से फ्लो कर सकती है क्योंकि इसमें बहुत अधिक मात्रा में फ्री मोबाइल आयंस प्रोड्यूस होते हैं। लेकिन इन सबसे होकर उतना आसानी से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं कर पाता है क्योंकि कंपेरेटिवली इसमें कम फ्री मोबाइल आयंस रिलीज होते हैं। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है ये तो हम लोग पढ़ लिए। अब देखिए इस वाले do you know में नॉन इलेक्ट्रोलाइट के बारे में बताया गया है। नाम से तो लगता है कि इलेक्ट्रोलाइट का जस्ट अपोजिट होता होगा नॉन इलेक्ट्रोलाइट, और सही भी है। इलेक्ट्रोलाइट का जितना प्रॉपर्टी है ना उसका जस्ट अपोजिट प्रॉपर्टी होता है नॉन इलेक्ट्रोलाइट के पास। एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट ऐसा सॉल्यूशन होता है जो कि आयंस प्रोड्यूस नहीं करता है, इसी वजह से इससे होकर Electric Current फ्लो नहीं कर सकती है। नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स का कुछ एग्जाम्पल्स भी यहाँ पर दिया गया है, जैसे कि डिस्टिल्ड वाटर, इसको तो हम लोग चेक भी किए थे, इससे होकर करंट फ्लो नहीं करता है क्योंकि बल्ब नहीं जला था। उसी तरह से एल्कोहल भी नॉन इलेक्ट्रोलाइट होता है, कार्बन डाइसल्फाइड भी नॉन इलेक्ट्रोलाइट होता है और कार्बन टेट्राक्लोराइड भी नॉन इलेक्ट्रोलाइट होता है। हालांकि इन सभी को आयनाइज किया जा सकता है, इसमें हमें बस दूसरे सब्सटेंस को मिलाना पड़ेगा। उसके बाद ये सब भी अपने से होकर इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करने देंगे। जैसे कि डिस्टिल्ड वाटर को हम लोग आयनाइज्ड किए थे, इसमें क्या मिलाए थे?
NaCl मिलाए थे। उसके बाद ये आयनाइज्ड हो गया था और उसके बाद इससे होकर Electric Current फ्लो कर पा रहा था। फाइनली हमने यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। अगर आपको इसका पार्ट टू भी चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के साइंस का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहां पर आपको दूसरे सभी चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन मिल जाएंगे और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।